तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का shravan lecturer में। तो दोस्तों मेरा नाम है आकाश, जैसा कि आप लोग जानते हैं। और दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंग्लिश के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। कहीं ना कहीं दोस्तों जो इंग्लिश का पोर्शन है बहुत लोगों के लिए बहुत हार्ड लगता है, ठीक है। लेकिन दोस्तों मैं इस प्रकार इंग्लिश का क्वेश्चन बताऊंगा कि आप एक बार बस वीडियो देखते ही आपके दिमाग में इमेज बन जाएगा, क्योंकि दोस्तों मैं क्वेश्चन का हिंदी भी लाया हूँ और आंसर का भी हिंदी लाया हूँ, ठीक है। सारे हिंदी के साथ विवरण के साथ मैं आपको बताने वाला हूँ। एक बार दोस्तों मैं वादा किया था कि चाहे वो लॉन्ग क्वेश्चन हो चाहे शॉर्ट क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेश्चन हो, तो मैं सबको लिख कर लेके आया हूँ। यहाँ पे लॉन्ग क्वेश्चन भी हैं जो बड़े बड़े हैं उसको भी मैं लेके आया हूँ, इसलिए लेकर आया हूँ दोस्तों क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्योंकि भाई आप लोग हमारे सहारे हैं, आप लोग, ठीक है। हम लोग एक बेहतर तैयारी आप लोगों को कराएं ताकि आपको एग्जाम में एक परसेंट दिक्कत ना हो, ठीक है। तो सारे क्वेश्चंस में लेकर आया हूँ, तो आप बस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। लेकिन दोस्तों देखने से पहले ये जो आपको एक छोटा स्मॉल टारगेट दिखाई दे रहा है दो के लाइक का, तो दो हज़ार लाइक दोस्तों आप लोग किसी न किसी कीमत पर कर दीजिए। और दोस्तों जैसा कि हम लोग देखते हैं कि मालूम चलता है कि थ्री पॉइंट फोर के व्यू, तीन हज़ार व्यू रहेगा तो सात सौ लाइक रहेगा। हमको नहीं समझ में आता कि ये लोग जो देखते हैं और वो क्यों नहीं लाइक करते हैं, क्यों हम लोग की वीडियो अच्छी नहीं लगती उन लोगों के लिए, इतना मेहनत किया जा रहा है। मैं तो इंग्लिश आप लोग की हिंदी भी लेकर आया हूँ, ठीक है। देख लीजिए ये क्वेश्चन से उसका हिंदी में लिखा हूँ, आंसर उसका हिंदी लिखा हूँ। अब आपको क्या चाहिए, अब कैसे आपको पढ़ाया जाए कि आप लोग नहीं लाइक नहीं करते हैं, ठीक है। तो मैं वादा के साथ आपको इतना कह सकता हूँ कि आप लोग मेरा बात को मानेंगे और दो के लाइक हंड्रेड परसेंट किसी कीमत पर आप लोग पहुँचा देंगे। चलिए चलते हैं क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन देखिए, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में बताने वाला हूँ, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पहला क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, इसे सोचिए, समझने की कोशिश कीजिए। देखिए क्वेश्चन पहला दोस्तों ये है कि what quality of Yudhishthira pleased the Yaksha most. देखिए दो हज़ार उन्नीस, सत्रह, सोलह, चौदह और दो हज़ार तेरह में क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो क्या क्या रहा है क्वेश्चन कि युधिष्ठिर के किस गुण ने यक्ष को सबसे अधिक प्रसन्नता दी, ठीक है। तो अब देखिए आप इसका आंसर बहुत ही प्यारा लिख पाएंगे। कैसे लिखेंगे कि the impartial attitude of Yudhishthira pleased the Yaksha the most as he choose Nakula instead of Bhima और अर्जुन टू बी अलाइव। युधिष्ठिर की निश्चयता ने यक्ष को सबसे अधिक प्रसन्नता दी क्योंकि उन्होंने भीम या अर्जुन के स्थान पर नकुल को जीवनदान के लिए चुना। देखिए कितना मोस्ट इंपॉर्टेंट आंसर देंगे और उसके साथ आपका इसका अर्थ भी आपको मालूम चल गया कि क्वेश्चन क्या रहा, क्या आ रहा है, इसका आंसर क्या क्या रहा है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लग रही होगी, लाइक करते रहिए किसी कीमत पे, ठीक है। अगर इस तरह बताने पर अगर किसी लड़कों को समझ में नहीं आ रहा है तो भाई अब उसका काम खत्म है। मैं कहूँगा कि अब जाए आप कोई रिलेशन में और वहीं अब पेपर भर उधर ही रह जाए, पेपर ही ना दे तो बढ़िया है। अब बताए कैसे पढ़ाया जाए आप लोगों को क्वेश्चन, उसका मैंने हिंदी लिख दिया, वो आंसर लिख दिया, उसका हिंदी लिख दिया। चलिए उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन पहला क्लियर हो चुका होगा। क्वेश्चन दूसरा और पढ़िए। क्वेश्चन दूसरा देखिए कि why had Yama taken the form of Yaksha? Yama ने यक्ष का रूप क्यों धारण किया था? देखिए 2020 में, 19 में, 17 में, 16 में, 14 में सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट question है, तो इसका आंसर आप दे पाएंगे बहुत ही सिंपल और अच्छा कि Yama had taken the form of Yaksha to see and test the wisdom of Yudhishthira. मतलब कहने का मतलब है कि युधिष्ठिर को देखने तथा उनकी बुद्धिमानी की परीक्षा लेने के लिए यम ने यक्ष का रूप धारण किया था। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट question. उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन नंबर दूसरा भी आपको क्लियर हो चुका होगा। अब हम बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर तीसरे की ओर। देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन नंबर तीसरा है जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर तीसरा वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, सारे क्वेश्चनों को नोट कीजिए अपने कॉपी पे और याद करके आपको जाना है किसी कीमत पे। कह रहा है कि why did Lencho write a letter to God. Lencho ने भगवान को पत्र क्यों लिखा? देखिए यह प्रश्न 2019 में भी पूछा गया है, 2018 में भी पूछा गया है, 2017 में भी पूछा गया है, 2015 में, 2014 में। कितना मोस्ट इंपॉर्टेंट question है। तो लेंचो ने भगवान को पत्र क्यों लिखा? तो आप उत्तर देंगे कि Lencho wrote a letter to God and ask for money because all his crops were destroyed, he needed help from God. इसका मतलब कहने का मतलब ये चीज़ है कि लेंचो ने भगवान को पत्र लिखा और पैसे मांगे क्योंकि उसकी सारी फसल बर्बाद हो गई थी और उसे भगवान से मदद की ज़रूरत थी, इसलिए उन्होंने भगवान को एक पत्र लिखा और भगवान से पैसे मांगे। ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि क्वेश्चन नंबर तीसरा भी आपको क्लियर हो चुका होगा, नो डाउट होगा आपको क्वेश्चन नंबर तीसरे में। अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और क्वेश्चन नंबर चौथे की ओर। और देखिए कितना इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन नंबर चौथा और इसे समझने की कोशिश करेंगे। क्वेश्चन नंबर चौथा दोस्तों यह है, what is the author Jawaharlal Nehru anxious of question mark. लेखक जवाहरलाल नेहरू किस बात को लेकर उत्सुक हैं? ठीक है, लेखक जवाहरलाल नेहरू किस बात को लेकर उत्सुक हैं? तो आप उत्तर इंग्लिश में लिखेंगे बहुत अच्छे ढंग से कि the author Jawaharlal Nehru is anxious of the time when India would get rid herself of the customs and the old traditionals which constrains her and divide her people. इसका कहने का मतलब दोस्तों यह है कि लेखक जवाहरलाल नेहरू उस समय को लेकर उत्सुक हैं जब भारत स्वयं को उन प्राचीन परंपराओं एवं रिवाजों से पूरी तरह मुक्त कर लेगा जो उसे जकड़े हुए हैं, वह उसके लोगों को बांटती है।
ठीक है, तो दोस्तों ये इसका हिंदी अर्थ है। उम्मीद करता हूँ कि क्वेश्चन नंबर चौथा आपको बेहद अच्छा लगा होगा, क्लियर भी हो चुका होगा। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट सारे क्वेश्चन है। मैं क्या कहा था कि मेरी अलग से एक नोटबुक बनाना है, आपको जितने भी क्वेश्चन मैं मैथ के कराऊँ चाहे इंग्लिश के कराऊँ, वैसे सारे क्वेश्चन मैं सारे सब्जेक्ट पढ़ा लेता हूँ। सारे जो भी सब्जेक्ट का मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूँ उसको अलग एक नोटबुक बनाइए, उसमें आप उसको लिखिए, ठीक है, ताकि आपको ये लगे कि हाँ का सर पढ़ाएँ तो उसमें से कितना फंसा है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और क्वेश्चन नंबर पाँचवें की ओर और उसे समझने की कोशिश करेंगे। चलिए दोस्तों देखिए कितना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया आप लोग की स्क्रीन पे। क्वेश्चन नंबर पाँचवा, क्वेश्चन नंबर पाँचवा क्या कह रहा है कि why would Socrates talk to people. देखिए 2019 में, 2017 में, 16 में, 13 में, 11 में, 9 में, 6 में, 5 में, इतने सन में सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं जो इंपॉर्टेंट है। तो इस क्वेश्चन कितना महत्वपूर्ण है इसे याद करना है। क्या क्या रहा है क्वेश्चन कि सुकरात लोगों से बातचीत क्यों किया करते थे। ठीक है, सुकरात लोगों से बातचीत क्यों किया करते थे। उत्तर आप लोग लिखेंगे इसका कि Socrates use to talk to people to teach them to think on their own so that they might use their thinkings to find what was just and noble. ठीक है, इसके कहने का मतलब दोस्तों यह है कि सुकरात लोगों से इसलिए बात करते थे ताकि वे अपने बारे में स्वयं विचार कर सकें और यह तय कर सकें कि श्रेष्ठ और न्यायोचित हैं। ठीक है, तो इस आंसर का अर्थ यह है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि क्वेश्चन नंबर जो पाँचवा होगा आप लोगों को क्लियर हो चुका होगा अच्छे ढंग से कि क्वेश्चन नंबर पाँचवा कहना क्या चाह रहा है। ठीक है, तो अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। ठीक है, आप लोग उम्मीद करता हूँ कि नोट कर लिए होंगे इसे। अगला क्वेश्चन दोस्तों यह है क्वेश्चन नंबर छठवां कि why did Edison decide to take up a job in the railway. 2018 में, 16 में, 15 में, 14 में, 13 में, 12 में एडिसन ने रेलवे में नौकरी करने का निश्चय क्यों किया? एडिसन ने रेलवे में नौकरी करने का निश्चय क्यों किया? तो आप उत्तर लिखेंगे यहाँ पे कि Edison needed more money for his books and experiments, so he decided to take up a job in the railway. मतलब कहने का मतलब यह है कि एडिसन को अपनी पुस्तक व प्रयोगों के लिए और अधिक पैसों की आवश्यकता थी, इसलिए उन्होंने रेलवे में नौकरी करने का निश्चय किया। तो दोस्तों इस प्रकार इस क्वेश्चन आंसर का अर्थ मतलब यह चीज़ है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि क्वेश्चन नंबर छठवां भी आपको अच्छे ढंग से क्लियर हो चुका होगा, नो डाउट होगा आप लोगों को इसमें। तो चलिए इसी के साथ हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और क्वेश्चन नंबर सातवें की ओर और उसे समझेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर सातवां वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि what was king Vikramaditya famous for. राजा विक्रमादित्य किस लिए प्रसिद्ध थे?
राजा विक्रमादित्य किस लिए प्रसिद्ध थे? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इसका उत्तर दे पाएंगे बहुत अच्छे ढंग से। क्या देंगे? Vikramaditya was a great king, he reigned in Ujjain. The special quality of Vikramaditya was that he always gave perfect judgment to his people. His judgment quality made him famous. कहने का मतलब दोस्तों यह है इसका कि विक्रमादित्य एक महान राजा थे, वह उज्जैन में राज्य करते थे। विक्रमादित्य का विशेष गुण यह था कि वे सदैव अपने लोगों को सही न्याय देते थे। उनके न्याय करने के गुण ने ही उन्हें क्या किया, प्रसिद्ध बना दिया। ठीक है, तो दोस्तों इसका कहने का मतलब ये चीज़ है। उम्मीद करता हूँ कि क्वेश्चन नंबर सातवां आप लोग नोट कर लिए होंगे और इसका स्क्रीनशॉट भी ले लिए होंगे और इसे समझ भी लिए होंगे। अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर नौवें की ओर। देखिए किस और क्वेश्चन सॉरी क्वेश्चन नंबर आठवें की ओर। क्वेश्चन नंबर आठवां क्या कह रहा है कि what punishment was given to Suqrat by the जज। देखिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, what punishment was given to Suqrat by the जज। न्यायाधीशों द्वारा सुकरात क्यों, सुकरात को क्या सजा दी गई? न्यायाधीशों द्वारा सुकरात को क्या सजा दी गई? देखिए छोटा क्वेश्चन है, अब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आंसर लिखेंगे, Suqrat was sentence to death by the जज। न्यायाधीशों द्वारा सुकरात को मृत्युदंड दिया गया। न्यायाधीशों द्वारा सुकरात को क्या किया गया? मृत्युदंड दिया गया। दोस्तों उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन नंबर आठवां आपको क्लियर हो चुका होगा और नोट भी कर लिए होंगे। इसी के साथ हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर नौवें की ओर। चलिए दोस्तों देखिए क्वेश्चन नंबर नौवां है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन से क्वेश्चन नंबर नौवां है कि what great qualities of Suqrat brought out in the lesson appeal to you most. कहने का मतलब दोस्तों यह है, सुकरात के महान गुणों में से किस गुण ने इस पाठ में आपको सबसे ज़्यादा आकर्षित किया है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछता है आप लोगों से, तो आप इसका उत्तर बहुत ही अच्छे ढंग से देंगे। क्या देंगे इसका आंसर कि Suqrat was noble and just, he did not want comfort and luxury, he taught everyone to develop reason and develop their own word. कहने का मतलब यह चीज़ है कि सुकरात श्रेष्ठ तथा न्यायपूर्ण थे, वे आराम और विलासिता नहीं चाहते थे। उन्होंने सभी को तर्क शक्ति का विकास करना सिखाया और अपनी सोच स्वयं विकसित करने को कहा। तो दोस्तों ये क्वेश्चन नंबर नौवां उम्मीद करता हूँ आपको क्लियर हो चुका होगा, नो डाउट होगा इसमें आप लोगों को। अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और आज के लास्ट क्वेश्चन की ओर। और आज का लास्ट क्वेश्चन दसवां यह है Why did postman laugh at Lencho letter, ठीक है, डाकिया लेंचो के पत्र पर क्यों हंस पड़ा? या तो इसी क्वेश्चन को घुमा के आपको इस प्रकार पूछता है, Why did postman go to his boss laughing heartily, डाकिया हंसता हुआ अपने मालिक के पास क्यों गया? तो इन क्वेश्चनों को आप दोनों क्वेश्चन को किसी प्रकार पूछे, ये पूछे चाहे ये पूछे, आंसर एक ही देंगे, ठीक है। और कौन सा आंसर देंगे, चलिए इसके आंसर पर बढ़ चलते हैं। देखिए दोस्तों, इसका आंसर आप देंगे कि the postman laughed at Lencho letter because in his entire career he had never seen a letter address to God. कहने का मतलब ये चीज़ है, डाकिया लेंचो के पत्र पर इसलिए हंस पड़ा क्योंकि उसने अपने पूरे कार्यकाल में ऐसा पत्र नहीं देखा था जो भगवान को सं-, संबोधित किया गया हो, इसलिए डाकिया क्या किया, उनके पत्र पर हंसने लगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि अब इस वीडियो में मैंने टोटल 10 क्वेश्चन डिस्कस किया जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कमेंट करके बताइए वीडियो आपको कैसे लगा और 2 के लाइक में अचीव करवा दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो इससे भी धमाकेदार में लाने वाला हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। अब 2 महीना बचा है, आप लोग अच्छे से तैयारी कीजिए, ठीक है। अप्रैल में आपके फर्स्ट वीक में एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं, तो दोस्तों आप लोग एक बेहतर तैयारी कीजिए, ठीक है। हमारे साथ बने रहिए, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।